Hello Guys, आज जो है एक डिनर सेट का Unboxing करने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये बॉक्स हमारे पास में रखा हुआ है। 35 पीस का ये डिनर सेट है, इसका Unboxing करेंगे और कई सारे सवालों के जवाब देंगे आपको। अगर आप जो है डिनर सेट परचेज़ करना चाहते हैं तो आपके माइंड में बहुत सारे सवाल हो सकते हैं कि कौन से ब्रांड का परचेज़ करें, कौन से मटेरियल का आपको डिनर सेट परचेज़ करना चाहिए जो आपकी सेहत को नुकसान ना पहुंचाए। क्योंकि दोस्तों अगर आपने डिनर सेट परचेज़ कर लिया तो वो आपके घर में कई सालों तक चलेगा। तो आपको डिसाइड करना बहुत ज़रूरी होता है कि आपको कौन से मटेरियल का डिनर सेट परचेज़ करना चाहिए। उसमें अगर आप खाना खाते हैं, गर्मा गर्म खाना निकालते हैं, तो वो जिस मटेरियल का बना हो वो मटेरियल आपके खाने में एब्जॉर्ब नहीं होना चाहिए। अगर आपके खाने में वो एब्जॉर्ब हो रहा है, मिल रहा है, तो वो आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाएगा। तो इस कंडीशन में अगर आप डिनर सेट परचेज़ करना चाहते हैं तो आगे वीडियो में आपको हम बताएंगे कौन से ब्रांड का आपको परचेज़ करना चाहिए, कौन से मटेरियल का आपको परचेज़ करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, ये जो है सेलो का 35 पीस का डिनर सेट, इसका Unboxing करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह की इसकी क्वालिटी है और किस मटेरियल का ये बना है। तो चलिए इसको हम जो है अनबॉक्स कर लेते हैं और अनबॉक्स करने के बाद जो है आपको दिखा रहे हैं कि ये देखने में कैसा लग रहा है, कैसी क्वालिटी है, सारा कुछ अभी आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप जो है डिनर सेट परचेज़ करना चाहते हैं तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरा वीडियो देख लें, ये आपके फ़ायदे के लिए है। अगर आप डिनर सेट परचेज़ कर लेते हैं तो वो जो है आपके घर में कई सालों तक चलने वाला है। और दोस्तों आपको बता दें कि इस बॉक्स में 35 पीस में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे इसमें दिया गया है डिनर प्लेट जो है इसमें 6 पीस मिल जाती हैं और क्वार्टर प्लेट आपको जो है 6 पीस मिल जाती हैं। वेज बाउल इसमें 6 पीस मिल जाएंगे आपको। सूप बाउल आपको 6 पीस इसमें मिल जाएंगे और सर्विंग बाउल आपको इसमें 2 पीस मिलेंगे। डीप राउंड प्लेटर इसमें आपको 2 पीस मिल जाएंगे और यहाँ पे साल्ट एंड पेपर के लिए आपको 2 पीस मिलेंगे जिसमें साल्ट और पेपर आप रख सकते हैं। और स्पून इसमें आपको 6 पीस मिल जाएंगे। टोटल जो है ये 35 पीस हैं। तो चलिए आपको हम अनबॉक्स कर रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं। तो ये गाइस आप देख सकते हैं ये जो है सूप बाउल है और जो है साल्ट और पेपर के लिए इसमें दो डिब्बे दिए गए हैं। तो गाइस आपको बता दें कि ये जो है सेलो कंपनी ने थोड़ा सा चीटिंग की है। जिस तरह से ऑनलाइन शो कर रहा था, कैटलॉग में जिस तरह से दिख रहा था उस तरह का ये नहीं है। तो ये जो है चीटिंग की है, इस तरह का उसमें नहीं था। और स्पून जो है सिक्स पीस आपको इसमें मिल जाएंगे। और गाइस ये गाइस आप देख सकते हैं क्वार्टर प्लेट है ये। तो सिक्स पीस ये क्वार्टर प्लेट आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। और सिक्स पीस जो है इसमें डिनर प्लेट मिल जाती हैं। और इसके अलावा जो है वन पीस जो है एक बड़ी प्लेट है वो आपको इसके अंदर मिलेगी। और गाइस जो है इसमें सिक्स बाउल आपको वेज बाउल मिल जाते हैं, ये आप देख सकते हैं। तो गाइस आपको देखने में कैसा लग रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी आपको इसकी क्वालिटी के बारे में भी हम बता रहे हैं। और ये गाइस आप देख सकते हैं ये टू पीस जो है सर्विंग बाउल इसके साथ में आपको मिलेंगे। तो इस बॉक्स को हटा देते हैं। तो ये गाइस जो है टोटल जो है थर्टी फाइव पीस आपको इसमें हो गए। ये टू पीस सर्विंग बाउल है और एक बड़ी प्लेट है, सलाद वगैरह लगा सकते हैं। और यहाँ पे क्वार्टर प्लेट सिक्स पीस मिल गई। और वेज बाउल आपको यहाँ पे सिक्स पीस, ये जो है थोड़ा सा बड़ा साइज है और ये जो है इस बाउल का साइज़ थोड़ा सा छोटा है। और डिनर प्लेट जो है सिक्स पीस इसके अंदर आपको मिल जाती हैं। तो देखने में क्वालिटी इसकी आपको अच्छी लग रही होगी, डिज़ाइन भी आपको देखने में अच्छी लग रही होगी। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये किस मटेरियल से बना हुआ है। तो दो तीन तरह के मटेरियल आते हैं जिनके डिनर सेट आते हैं। तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि कौन सा मटेरियल किस तरह का होता है और कौन सा मटेरियल का आपको डिनर सेट परचेज़ करना चाहिए। तो जैसा कि ये डिनर सेट जो है Opalware है, और Opalware ये क्या चीज़ होता है उसके बारे में हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं। तो ये Opalware जो है हार्ड टेम्पर्ड ग्लास होता है। तो हार्ड टेम्पर्ड ग्लास होने की वजह से ये जो है सेहत के लिए नुकसानदेह नहीं है। अगर आप इसमें गर्मा गर्म खाना भी परोसते हैं तो ये किसी भी तरह से आपके खाने में मेल्ट नहीं होगा बिल्कुल भी। तो ये आपकी सेहत को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और ये जो है माइक्रोवेव में भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए ये सूटेबल है। और ये जो है जो चीनी मिट्टी की प्लेटें आती हैं उनसे ये जो है लाइट वेट होता है, हल्का होता है। तो अगर ये प्लेट जैसे कि गिर जाती है तो बहुत ही आसानी से नहीं टूटेगी, मजबूत होती है।
और उसके बाद जो है एक डिनर सेट आता है Siremic मटेरियल का। और ये Siremic मटेरियल क्या होता है तो वो जो है मिट्टी का बना होता है, जैसा कि चीनी मिट्टी होती है, तो ये जो है पकी हुई मिट्टी होती है उसका बना होता है। ये जो है वेट में थोड़ा सा हैवी होता है और इसमें भी अगर आप खाना खाते हैं तो आपके खाने में किसी भी तरह से ये मेल्ट नहीं होता है। ये जो है आपकी सेहत को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाता है, लेकिन ये थोड़ा सा हैवी होता है। अगर ये गिर जाता है तो ये जो है टूट जाएगा। और इसके अलावा एक मटेरियल आता है मेलामिन, उसका भी डिनर सेट आता है। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये मेलामिन क्या चीज़ है, तो ये एक तरह का प्लास्टिक होता है। ये भी बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। इसको भी आप जो है माइक्रोवेव में यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए सूटेबल होता है। लेकिन ये प्लास्टिक होता है, अगर आप इसमें गर्मा गर्म खाना परोसते हैं और खाते हैं तो ये जो है आपके खाने में मेल्ट हो सकता है, थोड़ा बहुत एब्जॉर्ब हो सकता है। तो ये सेहत के लिए आपके अच्छा नहीं होता है। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन से मटेरियल का आपको लेना चाहिए। मेलामिन जो है कई तरह के प्रोडक्ट बनाने के लिए यूज़ होता है, जैसा कि डिनर सेट के लिए भी यूज़ होता है और घर में जो टाइल्स वगैरह लगती हैं उनके लिए भी यूज़ होता है, वाइट बोर्ड वगैरह बनाने के लिए भी यूज़ होता है, कपड़े बनाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये जो है एक तरह का प्लास्टिक होता है। तो दोस्तों ये डिनर सेट के मटेरियल होते हैं जिनके डिनर सेट आते हैं। तो हम तो आपसे यही कहना चाहेंगे कि अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो Opalware सबसे बेस्ट रहेगा। आप इसको जो है परचेज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है किसी भी तरह से नुकसानदेह नहीं है आपकी सेहत के लिए और बहुत ही आसानी से ये टूटता भी नहीं है। और इसके अलावा अगर आपके माइंड में सवाल आता है कि कौन से ब्रांड का आपको परचेज़ करना चाहिए, तो जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं सेलो ब्रांड का हमने यहाँ पे डिनर सेट परचेज़ किया है और उसका Unboxing किया है। तो सेलो ब्रांड भी अच्छा है, आप इसका परचेज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा एक जो है बोरोसिल आता है, उस ब्रांड का आपको परचेज़ कर लेना चाहिए, वो भी ब्रांड अच्छा है। उसकी भी रेटिंग जो है ऑनलाइन शॉपिंग में अच्छी देखने को मिलती है। और इसके अलावा आप जो है मिल्टन ब्रांड का भी परचेज़ कर सकते हैं, महाराजा ब्रांड आता है उसका परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप डिनर सेट परचेज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। और अगर आपके माइंड में किसी भी तरह का सवाल है तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं, इस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलना। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।